नमस्कार दोस्तों, मैं sk sir आपका centreofeducation के यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। हम लोग आज देखेंगे मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन क्या होता है आप लोग सभी निकालते होंगे, लेकिन हम आज आपको दिखाते हैं, करवाते हैं टू डिजिट्स और थ्री डिजिट्स के नंबर का मल्टीप्लिकेशन। टू डिजिट और थ्री डिजिट के नंबर का मल्टीप्लिकेशन एक लाइन में हम कैसे करेंगे, ये आज आपको लोग को सीखना है। कहेगा जितने लोग वीडियो देख रहे हैं देखेंगे, अभी हम जो बना रहे हैं जितने लोग देखेंगे आप लोग यही सोचिएगा कि मल्टीप्लिकेशन किसे नहीं आता, हम सब लोग को आता है मल्टीप्लिकेशन। लेकिन मैं क्या कहना चाहता हूँ, क्या आप इस तरीके से जिस तरह से मैं कर रहा हूँ मल्टीप्लिकेशन, क्या उस तरह से आप करते हैं? अगर आप करते हैं तो आप सही जा रहे हैं, अगर आप नहीं करते हैं तो आप बिल्कुल गलत जा रहे हैं और आपका रिजल्ट्स जो होता है ssc का कोई भी एग्जाम देते हैं और उसमें रिजल्ट्स में ये आपको बाधा बनता है, क्योंकि हमारा फास्ट कैलकुलेशन करने का ये एक बेहतरीन जरिया है और इसे ऐसे करके हम अपने कैलकुलेशन को फास्ट करते हैं ताकि अच्छे से हार्ड से हार्ड क्वेश्चन को हम इजी से सोल्व कर सकते हैं। तो मल्टीप्लिकेशन क्या होता है अभी हम स्टार्ट करते हैं और आप देखते हैं। मैं क्या कहता हूं, मैं क्या कहता हूं, एक नंबर ए है, एक नंबर ए है, एक नंबर बी है और एक नंबर सी है या फिर नंबर डी है। हम इसको इसको मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पर पहले सबसे पहले टू डिजिट्स नंबर का मल्टीप्लिकेशन करेंगे हम लोग। टू डिजिट्स नंबर का मल्टीप्लिकेशन सभी को आता है और सभी लोग करते हैं। आप लोग कैसे करते हैं आप हम जानते हैं, लेकिन फिलहाल आप कैसे करेंगे ये देखना है। आप सबसे पहले मल्टीप्लाई करेंगे, इसको तीन टर्म में बांटेंगे। सबसे पहले जो इस साइड लिखाएगा आपको लिखाएगा ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन बी डी, और बीच में जो लिखाएगा ए डी जोड़ बी सी, और सबसे इस साइड में लिखाएगा ए सी। अब कहिएगा ये कैसे हो गया, तो ये आपको याद नहीं है तो बिल्कुल याद नहीं रखना। ये लग रहा है कि आपका ये हार्ड कैलकुलेशन है, तो आप इसको ऐसे समझेंगे कि सबसे पहले ये दोनों को मल्टीप्लाई कर लें, फिर से ये को एक दूसरे को क्रॉस मल्टीप्लाई करके जोड़ देंगे और उसके बाद ये दोनों को साइड को मल्टीप्लाई करेंगे और आपका सीधा आंसर आएगा। एक एग्जाम्पल में हम लोग आप लोग को देख दिखाते हैं। अगर मैं कहूं कि 42 का मल्टीप्लाई कर दूं मैं है ना, आपका थर्टीन से। फोर्टी टू का मल्टीप्लाई कर दूं थर्टीन से। आप इसे कैसे बनाएंगे, तो आप इसे बनाएंगे सबसे पहले तीन थ्री को टू से मल्टीप्लाई करके सिक्स लिखेंगे, ऐसे ही करेंगे। फिर इसको यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे, चार तिया बारह लिखेंगे। फिर यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आज आपका लिखेंगे दो, और फिर इसको इसको मल्टीप्लाई करके लिखेंगे फोर, और इस तरह से आप इसको ऐड करेंगे तो आ जाएगा सिक्स फोर फाइव, ये आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा फाइव फोर सिक्स, ये आपका आंसर आएगा। लेकिन मैं इसे कैसे बनाऊंगा, मैं इसे बनाऊंगा कैसे, आप इसको लिखेंगे फोर, फोर टू और इसे लिखेंगे वन थ्री। मैंने क्या कहा कि सबसे पहले आप ये दोनों को मल्टीप्लाई करके एक लाइन में लिखेंगे तो सिक्स लिख दीजिएगा। उसके बाद ये दोनों को मल्टीप्लाई करके ये दोनों को मल्टीप्लाई करके ऐड कर दीजिएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, ये दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई, चार तिया बारह और दो कहें दो, चार तिया बारह और दो चौदह, चौदह का चार, बाकी बच गया एक, और चार को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार आएगा और एक पाँच, फाइव फोर सिक्स। देखिए आपका आंसर है फाइव फोर सिक्स आपका आंसर है। तो मैं एक लाइन में किसी भी दो डिजिट्स के नंबर को एक लाइन में मल्टीप्लाई करके दिख करूंगा। आप लोग कहेंगे ये तो इजी है, मैं तेरह का टेबल भी पढ़ के कर सकता हूं। चलो आप तेरह के टेबल पढ़ के भी कर सकते थे, लेकिन आप सोचो आपका दिया हुआ है 84 और आपका दिया हुआ है 63। अब आपको मल्टीप्लीकेशन करने के लिए बोला है। अब यहाँ पर आप किसी का टेबल नहीं पढ़ सकते, आपको एक लाइन में मल्टीप्लाई करना है। और अगर ये मेरा रूल याद है, मेरा बताया हुआ चीज याद है, तो आप इसे इजी से कर सकते हैं। और ये हम 100% आपको गारंटी देते हैं कि ये ऐसे करना आप अगर स्टार्ट करते हैं तो इससे आपके कैलकुलेशन सुधरेगा, आपका कैलकुलेशन सुधरेगा और आप कम समय में क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चार तिया बारह का दो, एक बच गया, एक लिख दीजिए। आठ तिया चौबीस और चार चौ छः चौका चौबीस, देखिए आठ तिया चौबीस और छः चौका चौबीस, forty nine, forty eight, forty eight और एक फोर्टी नाइन का नाइन, बाकी बच गया चार। आठ छः अड़तालीस और चार बावन होता है आंसर। एक लाइन, एक लाइन में हम आंसर करेंगे किसी भी दो डिजिट नंबर को मल्टीप्लाई करने। 96 को मल्टीप्लाई कर देना है 52 से, किसी भी टू डिजिट्स नंबर को मल्टीप्लाई कर देना है। छः दूना बारह का दो, बाकी बच गया एक, नौ दूना बारह, नौ दूना अठारह और छः पचे तीस, अठारह और तीस को ऐड करते हैं तो फोर्टी एट आता है, फोर्टी एट और एक फोर्टी नाइन, बाकी बच गया फोर, नौ पचे पैंतालीस और चार उनचास, फोर्टी नाइन आपका आंसर होगा।
फोर नाइन नाइन टू आपका आंसर होगा। आप समझ सकते हैं कि कितना इजी से आप कैलकुलेट करना सीख जाएँगे। और कैलकुलेट करना बहुत ही आसान है, बहुत ही बेहद आसान चीज़ है, आप इसे इजी से कैलकुलेट करेंगे। नेक्स्ट आप कैलकुलेशन देखिए, आपका एक कैलकुलेशन आप इसको कर सकते हैं ninety nine into seventy three. अब देखिए ninety nine into seventy three, मैंने और कैलकुलेट करने का एक तरीका बताया था कि निन्यानवे को सौ माइनस करके करवा कर सकते हैं, hundred minus one into seventy three भी आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो मैंने वो भी रूल बताया, लेकिन अभी हम बता रहे हैं मल्टीप्लीकेशन वाला। तो नौ से मल्टीप्लाई करेंगे सत्ताईस, तो नौ तिया सत्ताईस का सात बाकी बच गया दो, नौ तिया सत्ताईस और नौ सत्ते तिरसठ। देखिए नौ तिया सत्ताईस और नौ सत्ते तिरसठ, तो आप सत्ताईस और तिरसठ को ऐड करेंगे। सत्ताईस और तिरसठ को जैसे ही ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा नब्बे और नब्बे दो बानवे का दो बाकी बच गया नौ। आपको ऐड करने के लिए आना चाहिए। और नौ सते तिरसठ और तिरसठ और दस होता है सेवेंटी थ्री, यानी सेवेंटी टू आपका आंसर होगा। सेवन टू टू सेवन आपका आंसर होगा। मल्टीप्लिकेशन आपको आना चाहिए। तो क्यों, कैसे एक लाइन में किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करने के लिए आपको आना चाहिए। इस तरह से आप इसको मल्टीप्लाई करना सीख जाइए और आपका बहुत ही कैलकुलेशन इजी हो जाएगा। मैं आपको तीन से चार क्वेश्चन आपको बनाने के लिए देता हूँ। तीन से चार क्वेश्चन, जैसे 54 को मल्टीप्लाई करने के लिए बोल दिया 76 से, ये आप बना सकते हैं। 54 को मल्टीप्लाई करने के लिए दे दिया 76 से, आप ऐसे इसको बना सकते हैं, समझ रहे हैं। 59 को मल्टीप्लाई करने के लिए बोल दिया 79 से, आप ऐसे बना सकते हैं। इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसको इसके साथ, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके ऐड करेंगे, वो आप इसको कैसे कर सकते हैं। दूसरा है 24 को मल्टीप्लाई करेंगे 95 से, ये भी है आपका। 76 को मल्टीप्लाई करेंगे 74 से, ये देखिए बहुत ही आसान है, इसको और भी तरीके से हम कर सकते हैं। 75 प्लस वन, सेवेंटी फाइव माइनस वन, ऐसे कर सकते कर सकते हैं। तो आप टू डिजिट्स नंबर का मल्टीप्लिकेशन आप इजी से कर सकते हैं। आप बहुत अच्छे से इसे करके करके दिखाइए और आराम इजी से ये बनेगा, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर कर दीजिए, वैसे तो आप लोग शेयर करते नहीं हैं, वैसे कर दीजिए शेयर, लाइक कर दीजिए और इसका आंसर एक दो तीन चार, चार का आंसर आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।